Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं आपको 80 डेज के SSC CHSL 2018-19 का प्रिपरेशन स्ट्रेटजी बताऊंगा। देखिए स्टूडेंट्स, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो मैं आपसे वादा करता हूं कि इस वीडियो को पूरा अंत तक देखने के बाद मैं आपके अंदर वो जोश, वो मोटिवेशन, हर तरीके का पढ़ने का तरीका, कैसे पढ़ना है, किस बुक से पढ़ना है, वो सब कुछ मैं आपको भर दूंगा। उसके बाद आपको सब समझ में आ जाएगा कि कैसे कैसे क्या करना है और इस एग्ज़ाम को आप फर्स्ट अटेम्प्ट में आप क्रैक कर देंगे, क्योंकि CHSL का एग्ज़ाम जो होता है वो CGL के पैटर्न पे ही होता है, लेकिन लेवल जो होता है क्वेश्चन का वो थोड़ा डिफरेंट होता है। तो इस वीडियो को अंत तक आप जरूर देखिएगा। अगर आपके अंदर जॉब करने की इच्छा है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा उम्मीद से भरा वीडियो होगा, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहली बात क्या है कि इस 80 डेज़ में आपको बहुत कुछ सेक्रीफाइस करना होगा, जैसे कि सोशल मीडिया, अपने डाइटिंग, खान पान, क्योंकि गर्मी का मौसम आने वाला है, उसमें अपने आप को आपको पूरा एनर्जी के साथ भरने के लिए आपको बहुत ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना होगा, ठीक है। ये सब कुछ बेसिक चीज़ें वो मैं आपको बता रहा हूँ। एक चीज़ याद रखिए हमेशा कि change your life today, don't gamble on the future, act now without delay, ठीक है। और 100% सिलेक्शन होगा, ये मेरा आपसे वादा है। जो लोग इस वीडियो को सिंसियरली देखेंगे उनका सिलेक्शन होगा और डेफिनेटली होगा। और आप लोग मुझे बाद में बताएंगे कि सर मैंने इस एग्जाम को क्रैक कर लिया है। जो लोग नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर दें, ठीक है। आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के बीच शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। सबसे पहले तो देखिए SSC CHSL के कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में हम लोग देखते हैं। अभी तक उम्मीद है कि आप सभी लोगों ने फॉर्म भर दिया होगा। लास्ट डेट जो है आपका पेमेंट का, फी पेमेंट का, वो सेवन सेवन अप्रैल है, वो अब जा चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर इम्पॉर्टेंट डेट आपके लिए यह है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो आपका जुलाई में जो है स्टार्ट होगा। 1 जुलाई से लेकर कब तक होगा, 26 जुलाई तक। आपका एग्ज़ाम जो है वो देख लिया आपने। डिस्क्रिप्टिव का जो एग्ज़ाम होगा वो एग्ज़ाम होगा आपका सितंबर में, 29/9/2019। इसमें 9 ना कॉमन है, ठीक है। तो ये आपके एग्ज़ाम के इंपॉर्टेंट डेट्स हो गए, इसको आप ध्यान में रखिएगा और उसी के अकॉर्डिंगली जो है आप अपना प्रिपरेशन करते रहिएगा। अब देखिए कुछ एग्ज़ाम के पैटर्न पर भी ध्यान देते हैं। तो सबसे पहले तो जान लीजिए कि टीयर 1 का एग्ज़ाम होता है, ठीक है। टीयर 1 के एग्ज़ाम में क्या होता है, इसमें जो है आपका इंग्लिश, वो भी बेसिक नॉलेज, उसके बाद जनरल इंटेलिजेंस, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जिसमें बेसिक अर्थमेटिक स्किल्स है, जनरल अवेयरनेस, जनरल अवेयरनेस, ठीक है। ये सारे 25 क्वेश्चन होते हैं और 50 मार्क्स के होते हैं, ठीक है। टाइम आपका 60 मिनट्स का अलॉट होगा। एक चीज और आप ध्यान दीजिए कि there will be negative marking of point five marks, five zero marks for each wrong answer, ठीक है। गलत आंसर का यानी कि अगर आपका एक क्वेश्चन गलत है यानी कि आपका पॉइंट फाइव जीरो निगेटिव में चला जाएगा। इसलिए रॉन्ग अटेम्प्ट टीयर वन के एग्जाम में करना तो बहुत ज़्यादा डेंजरस होगा, आपका स्कोर बहुत कम आ जाएगा, ठीक है। इसका आपको बहुत ध्यान रखना है आपको। उसके बाद देखिए आप क्या है कि जो फिर आप देखिए कि जब आप टीयर वन के एग्जाम में पास करेंगे, देखिए सी एच एस एल का जो फॉर्म भरने के लिए तो देखिए इस बार भी आपको अभी तो नंबर ऑफ डेट्स एप्लीकेंट्स नहीं आया कि कितने फॉर्म इस बार भरे गए, अभी तो कुछ दिन के बाद आएंगे, लेकिन आप इतना मान कर चलिए कि सिक्सटी लाख प्लस में फॉर्म भराते हैं, हर साल का यही एक डाटा होता है। लेकिन जब सिलेक्शन की बात आती है तो वो आपको मुश्किल से पाँच से छः हज़ार बच्चों का ही सिलेक्शन होता है जो जॉब ले पाते हैं, ठीक है। इवन जब प्री का एग्ज़ाम पास होते होते जो है कम से कम आ, दो लाख बच्चे का ही सिलेक्शन होता है, इतने के रेंज में ही होता है, उसके बाद सारे बच्चे सिलेक्ट हो जाते हैं। तो जितना भी फॉर्म भराता है उससे बहस नहीं है, आपको बस अपने प्रिपरेशन पे ध्यान देना है। जब आप इसको एग्ज़ाम को पास करेंगे तो आपका एक डिस्क्रिप्टिव का एग्ज़ाम होता है बस, और डिस्क्रिप्टिव एग्ज़ाम के बाद आपका टाइपिंग होगा और टाइपिंग के बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि टीयर वन का मार्क्स और डिस्क्रिप्टिव का मार्क्स, ये दोनों का मार्क्स पे ही जो है आपका मेरिट लिस्ट निकलता है, ठीक है। टीयर थ्री एक तरह का सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का होता है। अब एक बात याद रखिए कि इसमें क्या है कि टीयर वन बच्चे में तो मोस्टली 80 टू 85% बच्चे डिस्क्वालीफाइड हो जाते हैं। जब डिस्क्रिप्टिव होता है उसमें फिर रिमेनिंग हो जाते हैं। और टाइपिंग की जब बात आती है तो टाइपिंग में ऐसा होता है कि सिक्सटी थाउजेंड बच्चे का सिलेक्शन जब होता है, एग्जाम देने के लिए बैठते हैं, तो उसमें से मुश्किल से जो है आपको आठ से दस हज़ार बच्चे ही केवल टाइपिंग को पास कर जाते हैं। तो अगर आप सी एच एस एल के एग्जाम के लिए सोच रहे हैं तो आपका देखिए जितना इंपॉर्टेंट टीयर वन है उतना ही इंपॉर्टेंट जो है आपके लिए टाइपिंग होगा। क्योंकि जब आप टीयर वन मान के चलिए कि आपको ढाई सौ नंबर आ गया डिस्क्रिप्टिव और टीयर वन मिला के, लेकिन आप टाइपिंग में पास नहीं है किए तो क्या फ़ायदा है वो ढाई सौ नंबर ला के। तो टाइपिंग में बहुत सारे बच्चे जो है वो छट जाते हैं, इसलिए आपको टाइपिंग अभी से ही प्रैक्टिस में करना होगा। और टाइपिंग के बारे में बता दूं कि ये एक दो महीना में नहीं होगा, कम से कम तीन चार महीना तो आपको लग ही जाएंगे। वैकेंसीज़ के बारे में अभी कोई ऐसा अपडेट नहीं है कि कितना वैकेंसीज है, लेकिन आप ऐसा एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वैकेंसी इस बार सेवन थाउजेंड प्लस में ही होगा, इससे कम में नहीं होगा, ठीक है। जैसे ही वैकेंसीज का कुछ अपडेट आएगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा। सिलेबस के बारे में देख लीजिए कि सिलेबस इंग्लिश में वही है जो हर साल आता है, जैसे कि spot the error, fill in the blank, synonyms, homonyms, antonyms, spelling detection, misspelled word. अगर आप प्रीवियस ईयर का अगर आप सेट देखेंगे या तो उसमें आपको ये सब चीज़ मालूम चल जाएगा कि क्या-क्या आपके एग्जाम में आएगा। Idioms and phrases, one word, देखिए active, passive, cloze test, passage आते हैं, सफलिंग रीअरेंजमेंट आते हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट आते हैं। तो ये सारे जो हैं आपको सी एच सी जी एल का भी यही सिलेबस है, सी एच एस एल का भी यही सिलेबस है, ठीक है। लेकिन हाँ, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि टी सी एच एस एल का जो इंग्लिश का जो पी लेवल होता है वो बहुत अच्छा लेवल का होता है। इसमें अधिकांश जो है नए नए क्वेश्चंस आते रहते हैं, तो उस पर भी आपको ध्यान देना होगा।
देखिए जनरल इंटेलिजेंस, ठीक है, इसमें सेम, इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, ये सब मैं आपको बताऊंगा। और वीडियो के अंत में मैं बहुत ही स्पेशल जो है आप लोगों के लिए कुछ पैकेज लाया हूँ, उसको ज़रूर आप लोग मिस मत कीजिएगा, उसको देखिएगा। उसके बाद क्वांटिटिव एप्टीट्यूड में भी वही है, अरिथमेटिक हो गया जिसमें आपको profit and loss, percentage, ratio and proportion, square root, average, simple interest, compound interest, mixture alligation, time and distance, time and work, ये सब आ गए आपको। अलजेब्रा में बेसिक अलजेब्रिक आइडेंटिटीज आ गए, लीनियर ग्राफिक्स, ज्योमेट्री होता है, मेंसुरेशन होता है, ट्रिग्नोमेट्री होता है, डीआई हो गए। तो ये सारी चीज़ आपको अरिथमेटिक और आपको एडवांस मैथ का कॉम्बो होता है इस एग्जाम में आएगा, लेकिन थोड़ा लेवल जो होता है वो डिफरेंट, इसमें थोड़ा सा कम होता है सीएचएसएल में। तो यही तो फ़ायदा है कि उसमें आपको टी सीजीएल में आपको टीयर टू का भी एग्जाम देना होता है, और इसमें क्या है कि सिर्फ टीयर वन में आप एग्जाम दीजिए, डिस्क्रिप्टिव दीजिए, टाइपिंग निकालिए और आपका सिलेक्शन। सीजीएल में क्या हुआ कि टीयर वन, टीयर टू में भी क्वेश्चंस आएंगे मैथ और इंग्लिश के, फिर टीयर थ्री, फिर टीयर फोर, तब जाके आपका सिलेक्शन होता है। तो यहाँ पे थोड़ा इजी हो जाता है। सिलेबस जनरल अवेयरनेस का वही है कि आपको देखिए जनरल अवेयरनेस में मैं आपको अभी बता दूं कि स्टैटिक पोर्शन से, करंट अफेयर्स पोर्शन से और साइंस सेक्शन से, ये तीनों सेक्शन आपका अगर कंप्लीट हो गया तो आप बहुत आसानी से थर्टी प्लस स्कोर कर सकते हैं जीके में, ठीक है। अब देखिए कुछ बात कर लेते हैं हम लोग बुक फॉर इंग्लिश के लिए। तो देखिए मैं आपको बता दूं अपने पूरे एक्सपीरियंस के साथ कि देखिए इंग्लिश का तैयारी आप वोकैबुलरी, ग्रामर और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन इन तीन पार्ट में बांट के आप कीजिए, ठीक है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को अभी से ही आपको स्ट्रॉन्ग करना होगा, इसके लिए आपको पेपर रीडिंग और प्रीवियस ईयर के सेट आपको बनाने होंगे, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव का जो एग्जाम होगा वो हिंदी का भी होगा और इंग्लिश का भी होगा, ठीक है। तो जो लोग हिंदी में है वो अभी से ही कुछ ना कुछ हिंदी पेपर्स पढ़ते रहें, आर्टिकल्स पढ़ते रहें। ग्रामर की बात किया जाए तो इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए अगर आप प्लेन टू पैरामाउंट या अगर आप SSC Crackers का जो मटेरियल है यानी कि मेरे चैनल द्वारा मटेरियल, इसको आप पढ़ लेते हैं, ये सफिशियंट है कि आपके पूरे ग्रामर सेक्शन को कंप्लीट करवा दिया जाएगा। वोकैबुलरी के एसपी बख्शी की बुक और एमबी पब्लिकेशन की बुक और SSC Crackers का मटेरियल। SSC Crackers मटेरियल मैं आप समझ सकता हूँ कि अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये कौन सा मटेरियल है। तो देखिए इसके इसमें जो है आप यहाँ ध्यान देंगे, इसमें ये सब चीज़ जितने आपके स्पॉट द एरर हो गए, फिल इन द ब्लैंक्स हो गए, synonyms, antonyms, idioms and phrases, one word, active passive, direct indirect, ये सब चीज़ इसमें कवर है, ठीक है। और ये ऐसे कवर हैं कि जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हो गए, चाहे वो वोकैबुलरी के आपको वन वर्ड हो गए, इडियम्स हो गए, साइनो एंटो हो गए, ये सब चीज़ इसमें दिया हुआ है, ठीक है। और डिफरेंट डिफरेंट बुक से लेकर इस मटेरियल को तैयार किया गया है ताकि आपको एक ही जगह पे ऐसा कंटेंट मिल जाए कि सिर्फ अगर आप आंख बंद करके भी उस पर भरोसा करके अगर आप पूरा पढ़ रहे हैं तो आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन भी वोकैबुलरी से आपका नहीं छूटेगा। इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मटेरियल है, ठीक है। ग्रामर के भी मैंने वही किया है कि जितने भी प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए ग्रामर के क्वेश्चंस जो रूल्स हैं वो सारे मैंने अपने मटेरियल्स में प्रोवाइड किया है। साथ में मैंने एडिशनल्स किया है और कुछ प्रैक्टिस सेट्स भी आपको दिया है ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं हो, ताकि किसी भी तरीके से प्रैक्टिस करने के लिए, क्योंकि सी एच एस एल में जिस लेवल का जो आएगा वो सिर्फ उसी लेवल का मैंने आपके लिए मटेरियल्स तैयार किया है, ठीक है। इसके बारे में जो है लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि कितना उसका क्या प्राइस है। उसी तरीके से मैथ्स की बात की जाए तो मैथ्स में देखिए अरिथमेटिक और एडवांस हो गया, और मैंने आपको ये चीज़ बताया इंग्लिश में, इसके अलावा आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बता रहा हूँ आपको इंग्लिश में 40 प्लस स्कोर जो है डेफिनेटली आ जाएगा अगर आप इसको अभी से लेकर एग्जाम तक अगर आप अच्छे से कर लेते हैं तो। सेम वही बात मैथ्स के लिए एडवांस होगा और अरिथमेटिक होगा। अरिथमेटिक में फास्ट ट्रैक की बुक आप ले सकते हैं, महेश मिश्र की बुक ले सकते हैं, या आप आर एस अग्रवाल की बुक ले सकते हैं। किसी भी बुक को लेकर अगर आप एक बार बना जाते हैं, ठीक है, आपका एडवांस अरिथमेटिक आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। या आप राकेश यादव का चैप्टर वाइज भी आप बना सकते हैं, उसमें का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, या आप मेरे द्वारा जो मैंने सिलेक्टेड क्वेश्चंस बैंक तैयार किया है जिसमें बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं, हर एक चैप्टर के दिए हुए क्वेश्चंस हैं। अगर सिर्फ आप उतने क्वेश्चन का ही प्रैक्टिस कर लेते हैं तो डेफिनेटली आपको अरिथमेटिक के लिए और एडवांस के लिए आपको सोचना नहीं पड़ेगा, ठीक है। एडवांस के लिए भी राकेश यादव की बुक इस मटेरियल को, क्योंकि कम समय में अगर बहुत अच्छा अगर आपको आउटपुट चाहिए तो ये जो है आप मटेरियल को परचेज कर सकते हैं, ठीक है। अब रीजनिंग की बात की, मैंने रीजनिंग में सीजीएल के टाइम भी लोगों को बताया था कि रीजनिंग में अगर आप एसएससी का तैयारी करते हैं तो रीजनिंग के लिए किसी भी बुक को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आपके प्रीवियस ईयर के 50 सेट्स को अगर आप बना जाते हैं तो आपका रीजनिंग वहीं से कंप्लीट हो जाएगा, उसके लिए आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। जीए और करंट अफेयर्स के लिए देखिए, या तो आप लूसेंट की बुक ले सकते हैं, या एम के पांडे की बुक ले सकते हैं, या आप SSC Crackers के द्वारा जो इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड क्वेश्चंस जो है दिए गए हैं और कुछ ऐसे चैप्टर्स के थ्योरी नोट्स दिए हुए हैं, उसको ही अगर आप पढ़ लेंगे तो आपका सीएचएसएल में 35 प्लस स्कोर आपको आ जाएगा, ठीक है। देखिए, मैं आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन टाइम टेबल बनाया हूँ। उस टाइम टेबल के अकॉर्डिंगली अगर आप चलते हैं तो डेफिनेटली आपका जो है आउटपुट बहुत तगड़ा आने वाला है, ठीक है। देखिए, अपने आप को आप जून तक झोंक दीजिए पढ़ाई में, ठीक है। इतना ऐसा झोंक दीजिए, बहुत कुछ आपको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, इमोशंस, फीलिंग्स, बहुत कुछ करना पड़ेगा। वो सब चीज़ को अभी आप 80 दिन तक आप एकदम साइड में रख के और इस टाइम टेबल को आप फॉलो कीजिए, आपका जॉब आपके हाथ में होगा, इस बात की गारंटी मैं देता हूँ आपको, ठीक है। देखिए, मंडे से लेकर संडे तक में देखिए 6 से 8 बजे तक का है, 9 से साढ़े ग्यारह, एक बजे से 3 बजे तक, साढ़े तीन से 5 बजे तक, 7 से 8 बजे, 8 से 9, 10 से 11 और उसके बाद जो है आपका 11 से 5 बजे तक सुबह का टाइम है। अभी गर्मी का टाइम है तो आप लोग जल्दी उठ जाएंगे, तो सुबह 6 से 8 बजे तक जब तक आपका एग्ज़ाम खत्म नहीं होता है तब तक जो है आप सुबह के टाइम में वोकेबलरी जो है 2 घंटा आप अपने वोकेबलरी पे टाइम दीजिए, ठीक है। क्योंकि इंग्लिश में जब तक आपका स्कोर 40 तक नहीं आएगा और देखिए वोकैबुलरी अगर आप कंप्लीट करेंगे तो डिस्क्रिप्टिव में भी काम आएगा। तो इसके लिए सुबह उठते ही वोकैबुलरी स्टार्ट कर दीजिए। 9 से 11 बजे, साढ़े ग्यारह बजे तक के तक, तक के टाइम में मैथ्स बनाइए तीन दिन, और उसके बाद आप जो है चार दिन सी एच एस एल का मॉक टेस्ट आप दीजिए, ठीक है। एक बजे से लेकर तीन बजे तक के बीच में आप जीके पूरे हर वीक आप पढ़िए जीके, क्योंकि जीके में आपका स्कोर 35 प्लस स्कोर लाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। क्योंकि जिस हिसाब से आपका रैंकिंग आएगा, मार्क्स आएगा, उस हिसाब से आपको अपार्टमेंट जॉब मिलेंगे आपको, ठीक है, डिपार्टमेंट्स आपको मिलेंगे। तीन से साढ़े तीन से पाँच बजे तक के यानी कि डेढ़ घंटा जो है आप रीजनिंग में इन्वेस्ट कीजिए और संडे के दिन जो है आप मॉक टेस्ट दे लीजिए इस टाइम में, ठीक है। सात से आठ बजे तक में आप जो है मैथ्स पूरा पढ़िए अच्छा से, एकदम एक घंटा ही पढ़िए, क्योंकि आपने यहाँ तीन घंटा तीन दिन पढ़ा दो दो घंटा, और यहाँ पर जो है एक घंटा के हिसाब से आपने जो है मैथ्स पढ़ा, ठीक है। इसमें क्या है कि देखिए इतना इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आपका मैथ्स जो है जो सी एच एस एल में आता है वो इतने हाई लेवल पे नहीं आता है कि जिसके लिए आपको दो तीन चार घंटा ऐसे मैथ्स पढ़ना पड़े। अगर आपका मैथ्स बहुत ज़्यादा वीक है तो थोड़ा आप, जैसे कि मैंने दो घंटे का यहाँ ब्रेक दिया है तो आप छः बजे से ही पढ़ सकते हैं, ठीक है। छः से आठ बजे तक आप कर सकते हैं, ठीक है, इस हिसाब से कर लीजिए। और जब आपका रीजनिंग पूरा कंप्लीट हो जाए तो यहाँ पर सेल्फ में स्टडी करने का टाइम नहीं है और इस जगह पे आप मैथ्स को भी पुट कर सकते हैं। बाकी मैं तो आपको ऐसा मटेरियल्स दे ही रहा हूँ कि उसको ही सिर्फ आप अगर कर लेते हैं उतने टाइम में तो फिर आपको तो कुछ सोचना ही नहीं है। करेंट अफेयर्स के लिए भी आप चार दिन करेंट अफेयर्स पढ़िए, उसके बाद टाइपिंग जो है आप तीन दिन प्रैक्टिस कीजिए टाइपिंग का। मैं अभी से सब कुछ आपको करवाना इसलिए चाहता हूं ताकि आप जो है कहीं से भी एग्जाम के टाइम में चूके नहीं। जब भी आपका टाइपिंग हो उस समय भी आप कॉन्फिडेंस में हो, डिस्क्रिप्टिव हो तब आप कॉन्फिडेंस में हो, और उसके बाद आप जो है दस से ग्यारह बजे तक के भी यानी सोने के टाइम में आप चार दिन पेपर पढ़िए और चार दिन तीन दिन आप डिस्क्रिप्टिव पे थोड़ा सा वर्क कीजिए। देखिए सी एच एस एल को जॉब करने के लिए एक और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं पहले यहाँ से, उसके बाद आप जो है रेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसमें आप यूट्यूब देखिए, कुछ और करना हो तो कर लीजिए। देखिए एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि सी एच एस एल का जॉब करना करने के लिए आपको एक सही स्ट्रेटजी और प्लानिंग के साथ जाना पड़ेगा, ठीक है। इसमें जो है एकदम प्रिजर्वेंस मांगता है, मतलब आपको एक जैसे टाइपिंग इतना डिफ़िकल्ट हो जाता है टाइपिंग करना कि उसमें बहुत ज़्यादा स्पीड्स मांगता है, ठीक है। और वो जब तक आप तीन चार महीना नहीं करेंगे, डिस्क्रिप्टिव में अच्छा स्कोर नहीं करेंगे, तब तक आपका नहीं होगा। देखिए अगर आप सभी लोग SSC Crackers का मटेरियल के लिए अगर आप इच्छुक हैं, अगर आप चाहते हैं, अगर आपको भरोसा है, और मुझे तो अपना हंड्रेड परसेंट भरोसा है कि इस मटेरियल को मैंने जिस तरीके से तैयार किया है वो मटेरियल जो है आप आपको वैसा मटेरियल कहीं मिलने वाला है नहीं, ठीक है। आप English, maths, GK, current affairs और मॉक टेस्ट मैं आपको देने वाला हूँ, ठीक है।
और ये इंग्लिश और मैथ्स के मॉक टेस्ट होंगे। ये सभी चीज़ मात्र आपको फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको मिलेंगे, ठीक है। ये जो है मैं आपको जीमेल पे भेजूंगा, पीडीएफ फॉर्मेट में रहेगा आपको, ठीक है। इसको आप आराम से प्रैक्टिस कीजिए और अभी जितना टाइम है ना, अगर आप उतना अच्छे से उस मटेरियल को यानी कि इस मटेरियल को कम से कम पाँच से छः बार रिवाइज कर लिए, आपका स्कोर जो है पीटी में 160 से लेकर 170 तक में आपका स्कोर आ सकता है, ठीक है। और साथ में जो हमने आपको बुक पढ़ने के लिए बोला वो आप पढ़ते हैं तो डेफिनेटली आ जाएगा, ठीक है। लेने का बहुत ही सिंपल तरीका है कि आप मुझे मेल करें इसमें, ठीक है, Roshan M U Z six at the rate Gmail dot com पर मेल करने के बाद जो है आप फ़ोन पे या पेटीएम या गूगल पे से आप पेमेंट करके, जो भी आप पेमेंट करेंगे उसका एक स्क्रीनशॉट लेकर बस आपको मुझे मेल कर देना है और मेल करने के बाद मैं आपको रिप्लाई करूंगा और उसके बाद जो है मैं आपको मटेरियल सेंड कर दूंगा, ठीक है। अगर जो लोग अकाउंट से पेमेंट करना चाहते हैं, जिनके पास इन ये तीनों का सुविधा नहीं हो, वो मुझे मैं मेल करे, मैं उनको फिर अपना अकाउंट नंबर ये दे दूंगा, ठीक है। तो बस जल्दी से कीजिए और तैयारी कीजिए और अच्छे से जो है अपना रिजल्ट लाइए। यही मौका है 2019 में अगर जॉब हो गया आपका तो फिर समझ लीजिए कि फिर कुछ सोचना नहीं है। चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल the best.